तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस पहले रेसलमेनिया के स्टेज के बारे में अपडेट आपको देते हुए। न्यू अपडेट्स आ चुकी है सोफी स्टेडियम से एंड कुछ इंटरेस्टिंग फोटोज हैं जो कि देखनी बहुत ज़रूरी है। पहली ये वाली फोटो आप लोग देख सकते होगे एंड यहाँ पे कितना कुछ कर दिया है डब्ल्यू डब्ल्यू ने, मतलब अभी कुछ परफेक्ट बना नहीं है लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ने स्ट्रक्चर्स जो हैं वो यहाँ पे ला के रख दिए हैं। काफ़ी सारे गोल्डन ट्रस हैं। अब इस ट्रस का मतलब क्या होता है मुझे खुद नहीं मालूम है क्योंकि बहुत सारे लोग ट्विटर पे कह रहे थे तो मैं भी इसको ट्रस कहते रहा हूँ। तो भाई ये गोल्डन स्ट्रक्चर्स बहुत मैसिव है, आप इसको कंपेयर करके देख सकते हो। बाकी बीचों बीच अगर आप देखो तो सेंटर में रिंग के जगह पे आपको छोटे छोटे सर्कल्स देखने को मिलेंगे। वैसे छोटे नहीं, फोटोज़ में छोटे दिख रहे हैं, एक्चुअली में बहुत मैसिव हैं। तो ये चीज़ रिंग के ऊपर जाएगी फॉर श्योर एंड इसके बीच में वो स्क्रीन्स लगेगी जहाँ पे कि फैंस इंजॉय कर पाएंगे शो को, मुझे लगता है। एंड अगर आप उस एरिया में देखो एंट्रेंस स्टेज जहाँ पे बनने वाला है वहाँ पे भाई काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू ई एक्चुअली में जो स्टेज बना रही है वो एक अपलिफ्टेड स्टेज है। एग्जाम्पल देके बताऊं, रेसलमेनिया 33 का स्टेज आपको याद होगा। वो स्टेज क्या हुआ था कि वो बेस से नहीं बना था, स्टेडियम के बेस पे नहीं बना था वो। उस स्टेज को बनाने के लिए एक एक्स्ट्रा बेस डब्ल्यू डब्ल्यू ने बनाया था, उसके ऊपर वो स्टेज बना था। तो सेम चीज़ यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू कर रही है, इसके लिए भी एक एक्स्ट्रा बेस बना रही है, यानी कि ग्राउंड से ऊपर एक नया ग्राउंड बना रही है स्टेज के लिए एंड उसके ऊपर स्टेज बनेगा, जिससे कि रैंप की लेंथ बहुत लंबी होने वाली है, रैंप बहुत लंबा होगा। एंड इवन रेसलमेनिया 33 में जिस तरीके से क्राउड अरेंजमेंट थी, मतलब स्टेज के नीचे लोग बैठे हुए हैं, ऐसा लग रहा था कि उधर गड्ढे में बैठे हैं लोग, तो वो सेम अरेंजमेंट यहाँ पे होने वाली है। सो फुल ऑन आपको रेसलमेनिया 33 के स्टेज की वाइब्स मिलेगी। अब स्टेज स्ट्रक्चर एग्जैक्टली कैसा होगा वो तो देखो देखना होगा, वक्त बताएगा, लेकिन हाँ ऑस्कर ट्रॉफी का थीम कुछ ऐसा माना जा रहा है कि हो सकता है। बाकी ये रेसलमेनिया 33 टाइप का स्टेज होगा, आप ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो बहुत अच्छी न्यूज़ है भाई जो लोग स्टेज को लेकर एंटिसिपेटेड रहते हैं। ये बहुत लंबी बात कर दी मैंने स्टेज के बारे में, लेकिन ये चीज़ बतानी काफ़ी ज़रूरी थी कि आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। Bobby Lashley की बात करते हैं। Bobby Lashley अभी तक रेसलमेनिया के कार्ड से हटे नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है एंड वो हटेंगे भी नहीं, वो कम्पीट करेंगे रेसलमेनिया के अंदर। इसको लेकर अपडेट आ चुकी है ऑफिशियल, लेकिन उससे पहले Bobby Lashley की तरफ से एक ट्वीट भी आया है, वो देख लेते हैं। लैशली कहते हैं, 9 days until the almighty takes over SoFi Stadium, someone is getting the ass kicking of a lifetime, I am fresh and ready for a fight, hashtag WrestleMania. कहते हैं कि 9 दिन और बाकी हैं, उसके बाद Bobby Lashley ऑलमाइटी जो है अपना कहर भर पाएगा सोफी स्टेडियम पे। किसी को तो भाई बहुत पिटाई पिटने वाली है, मतलब बहुत पिटाई पीटने के वाली है, बहुत पिटाई मिलने वाली है। एंड मैं काफ़ी फ्रेश हूँ एंड रेडी हूँ एक फाइट के लिए, यानी कि ब्रे वायट भले ही नहीं हो रेसलमेनिया में but Bobby Lashley for sure होंगे। तो किसके अगेंस्ट लैशली जाएंगे इसको लेकर अपडेट है एंड LA Knight के अगेंस्ट जाने वाले हैं Bobby Lashley, इनका मैच होगा रेसलमेनिया के अंदर, ये कुछ माना जा रहा है। तो ये कुछ अपडेट इस चीज़ को लेकर Lashley versus LA Knight WrestleMania के कार्ड में आपको ऐड होते हुए देखने को मिलेगा। अब या तो ये पहले ही अनाउंस होगा या तो लास्ट मोमेंट पे वहीं पर होगा, क्योंकि दोनों के लिए ऐसा कुछ खास प्लान अभी दिख नहीं रहे हैं, दोनों अंधेरे में, सो ये दोनों आपस में ही भिड़ सकते हैं। Randy Orton की बात करते हैं। Randy Orton की जो वापसी है वो बेबी फेस के तौर पे नहीं होगी बल्कि हील के तौर पे होगी। गए थे Randy Orton जब बैक इंजरी की वजह से, तो वो गए थे किस तरीके से बेबी फेस के तौर पे, लेकिन अब जब वो वापस आएंगे तो वो हील बन के वापस आएंगे, ये कुछ कहना है रूमर्स का। सो आप लोग किस कैरेक्टर में ज़्यादा पसंद करते हो Randy Orton को, वाइपर को, हील में या फिर बेबी फेस में कमेंट करके बताओ। एंड भाई हील किस तरीके के हैं Randy Orton सबको मालूम ही है, ब्रे वायट से बेटर किसको मालूम होगा। आगे बढ़ते हैं, Randy Orton को ही लेके अपडेट है and Randy Orton versus Cody Rhodes आपको डाउन द रोड देखने को मिल सकता है। जी हाँ गाइस, अपडेट का कहना है कि Randy Orton के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू अपोनेंट जो है डिसाइड कर रही है एंड ऐसे में जो नेम है वो पिच करा गया है कोडी रोड्स का। काफ़ी मैसिवली कोडी रोड्स की बातें हो रही हैं, आप लोग देख सकते हो कि स्लाइस रेसलिंग की रिपोर्ट है, यहाँ पे कहा गया है W W is discussing Randy Orton versus Cody Rhodes to kick off at some point after WrestleMania 39, यानी कि WrestleMania 39 के बाद कुछ समय बाद आपको कहीं पे देखने को मिल सकता है ऑर्टन और कोडी का मैच, इनकी फ्यूड देखने को मिल सकती है। पास्ट में स्टोरी भी है तो लॉन्ग टर्म स्टोरी टेलिंग भी हो जाएगी। एंड ऐसे में भाई Randy Orton इस फ्यूड के अंदर हील होंगे एंड कोडी रोड्स होंगे परफेक्ट बेबी फेस, तो फ्यूड बहुत मचाएगी ये वाली फॉर श्योर। आगे बढ़ते हैं, ब्रॉक लेसनर की बात करते हैं। ब्रॉक लेसनर बिल्कुल तैयार हैं डब्ल्यू डब्ल्यू क्विट करने के लिए, रिटायर होने के लिए। एंड जी हाँ, ये बिल्कुल सही अपडेट है। रिसेंटली कर्ट एंगल ने बात रिवील करी है कि लेसनर का सब कुछ हो गया है, इनफ पैसे कमा लिए उन्होंने एंड अब वो डब्ल्यू डब्ल्यू लीव करेंगे कभी भी, उनका पूरा मूड है क्विट करने का। आल्सो उन्होंने ये रिमाइंड भी करा है ट्रिपल एच वगैरह को, बैकस्टेज सबको कि अब मैं जाने वाला हूँ, ऐसी सारी बातें कर्ट एंगल कहते हैं। इसके पीछे वो रीज़न देते हैं, वो कहते हैं रीज़न ये नहीं है कि ट्रिपल एच कंट्रोल के अंदर है। काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि ट्रिपल एच कंट्रोल में आया तो लेसनर रिटायर हो गया, ऐसा नहीं है। लेसनर ने बहुत पैसे छाप लिए हैं एंड अब उसे कम्पीट करने की जरूरत नहीं है, जो कि चीज़ उसको खुद रियलाइज़ हो गई है एंड अब वो कभी भी डब्ल्यू डब्ल्यू क्विट कर देगा, मोस्ट प्रोबेबली इस साल में ही कर देगा एंड who knows WrestleMania के बाद ही कर दे। ये कुछ स्टेटमेंट है कर्ट एंगल की। सो लेसनर डब्ल्यू डब्ल्यू क्विट करेंगे काफ़ी जल्द एंड वो बिल्कुल प्रिपेयर्ड हैं, ये बात उन्होंने खुद से इन्फॉर्म करी है बैक स्टेज लोगों को। तो ये कुछ अपडेट है ब्रॉक लेसनर को लेके, काफ़ी सैड न्यूज़ है। As a Brock Lesnar fan बुरा लगता है, लेकिन क्या करें, ये समय तो आने वाला है, ऑब्वियसली आएगा ही आएगा, आज ना कल आने वाला है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपनी अगली न्यूज़ स्टोरी के बारे में जो कि है मैट रिडल को लेके। मैट रिडल को लेके क्या अपडेट है वो मैं आपको बताता हूँ। जो रिडल है गाइस वो आपको रिटर्न के बाद फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन पे जाते हुए देखने को मिल सकते हैं। अब एग्जैक्टली उनका रिटर्न कब होगा वो तो देखो देखना पड़ेगा, लेकिन रिडल अपने रिटर्न के बाद आपको स्मैकडाउन पे जाते हुए दिखेंगे, ये कुछ कहना है न्यूज़ सोर्सेज का। करेंटली मंडे नाइट रॉ में थे मैट रिडल, लेकिन अभी स्मैकडाउन उनकी डिमांड कर रही है, तो अगर रिडल का रिटर्न होता है तो वो फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन पे आपको वापसी करते हुए दिखेंगे अपनी। हो सकता है कि पहले वो मंडे नाइट रॉ पे रिटर्न करें, उसके बाद धीरे से डब्ल्यू डब्ल्यू उनको स्विच करके स्मैकडाउन रोस्टर पे डाल दें। शिंसुके नाकामुरा की बात करते हैं तो इनके रिटर्न को भी लेकर अपडेट है, रिटर्न डेट है इनको लेकर तो। एंड माना जा रहा है कि रेसलमेनिया के बाद का जो पहला फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन का एपिसोड होगा वहाँ पे आपको नाकामुरा देखने को मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे स्टोरी थोड़ी रिडल से अपोजिट है, यहाँ पे स्मैकडाउन पे भले ही आएंगे लेकिन उसके कुछ टाइम बाद या आपको मंडे नाइट रॉ पे जाते हुए दिखेंगे, क्योंकि मंडे नाइट रॉ इनकी डिमांड कर रही है, काफ़ी टाइम से नाकामुरा गायब हैं। अब आपको वो देखने को मिल जाएंगे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर वापस। जो डेट है, रूमर डेट, वो है कि इनका रिटर्न हो जाएगा रेसलमेनिया के बाद के पहले फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के अंदर। सेथ रॉलिंस की बात करते हैं तो इनका जो ट्विटर अकाउंट है वो हैक हो चुका है एंड काफ़ी सारे अननेसेसरी लोगों को मैसेज जा रहे हैं, अननेसेसरी लोगों को नहीं, अननेसेसरी मैसेज लोगों को जा रहे हैं। काफ़ी सारे फैंस ने इस चीज़ को ट्वीट किया है एंड एनएफटी वगैरह यहाँ पे बेची जा रही है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो अकाउंट है वो हैक हो चुका है सेथ रॉलिंस का। अब पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये लोगन पॉल की कुछ हरकत है, ये भी कुछ स्टोरी लाइन के अंदर ही हो रहा है, ये मुझे लगता है। हालांकि ये ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, हैक होते हैं अकाउंट्स, लेकिन मुझे लगता है कि इस पॉइंट पर क्या पता फ्यूड को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए लोगन पॉल से हैक कराया हो, पता नहीं। लेकिन हाँ भाई, करंटली रॉलिंस का अकाउंट जो है ट्विटर अकाउंट वो हैक्ड है, ये मैं आपको बता देता हूँ। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एडवर्टाइज सुपरस्टार्स के बारे में जो कि समर स्लैम के अंदर अपीयर होने वाले हैं। अभी के हिसाब से किनको किनको डब्ल्यू डब्ल्यू ने एडवर्टाइज किया समर स्लैम के लिए, वो जानना काफ़ी जरूरी है। तो समर स्लैम होने वाला है डेट्रॉइट से and the current advertise superstars for SummerSlam is Roman Reigns, Usos, Bianca Belair, Charlotte Flair and Cody Rhodes. यानी कि अभी के हिसाब से Roman, Cody, Bianca, Charlotte Flair and Usos, ये लोग एडवर्टाइज्ड हैं समर स्लैम के लिए। अब इसी में एक बहुत इंटरेस्टिंग अपडेट है, वो हमारी आखिरी स्टोरी है Roman Reigns and Cody Rhodes को लेके, जो कि एक और बार दर्शाती है कि रोमन रेंस रेसलमेनिया के अंदर हारेंगे और कोडी जीतेंगे। अब ये क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप लोग समझो ज़रा। अगर आप देखो रेसलमेनिया के बाद का शेड्यूल, तो वहाँ पे कोडी रोड्स ऑलमोस्ट हर पेपर व्यू में एडवर्टाइज्ड हैं। मनी इन द बैंक के लिए सबसे better example Money in the Bank से लेके चलते हैं। मनी इन द बैंक के लिए कोडी रोड्स एडवर्टाइज्ड हैं लेकिन रोमन नहीं है। यानी कि अगर कोडी चैंपियनशिप जीतते हैं रेसलमेनिया के अंदर, तो यहाँ पे सामने से दिख रहा है कि वो अलग अलग पेपर व्यू में हेडलाइन करेंगे टाइटल के साथ। इसके बाद रोमन कहीं एडवर्टाइज नहीं है, रोमन सीधे एडवर्टाइज्ड हैं कहाँ, तो समर स्लैम के लिए, जहाँ पे कोडी रोड्स भी एडवर्टाइज्ड हैं। एंड पहले भी रूमर्स का कहना था कि रोमन रेसलमेनिया के बाद लीव करेंगे, समर स्लैम में आएंगे कोडी के साथ मे बी रीमैच के लिए। तो क्या ये चीज़ इंडिकेट कर रही है, उस चीज़ को कंफर्म कर रही है कि रेसलमेनिया के बाद रोमन गायब हैं, कोडी यहाँ पे एडवर्टाइज्ड हैं कि वो चैंपियन के तौर पे आगे जाएंगे एंड उसके बाद जब कोडी समर स्लैम के लिए बढ़ेंगे आगे तो रोमन का रिटर्न होगा एंड then वो फेस करेंगे कोडी को समर स्लैम के अंदर। तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग है। एक और मैसिव हिंट है कि रोमन हार सकते हैं रेसलमेनिया के अंदर। बाय द वे इसको लेकर ऑलरेडी मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो कल रात को डाल रखी है, आप लोग वो जाके चेकआउट कर सकते हो, वहाँ पे काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। फिलहाल इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स थे। आई होप सबको वीडियो पसंद आई हो। आई हो तो लाइक कर सकते हैं आप लोग एंड फॉर श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाले टाइम में आपको ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू की अपडेट्स मिलती रहे। फॉलो भी कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, दोनों के लिंक्स है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ, स्पेशली ट्विटर पे, तो फॉलो कर लेना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।